congress नेता राहुल गांधी अपनी भारत न्याय जोड़ो यात्रा को लेकर असम के दौरे पर थे. वे चाहते थे कि वे अपनी यात्रा को गुवाहाटी शहर के अंदर से लेकर जाएं, लेकिन राहुल गांधी की अगुवाई वाली यात्रा को गुवाहाटी शहर में प्रवेश करने से रोक दिया गया, जिसके बाद कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन किया और अवरोधक तोड़ दिए. कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन के दौरान नारे भी लगाए. इस पर असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सरमा ने 23 जनवरी को यह आरोप लगाया कि राहुल गांधी और कांग्रेस के कुछ नेता पुलिस अवरोधक को तोड़ने और भीड़ को उकसाने का काम कर रहे थे. उन्होंने राज्य के पुलिस महानिदेशक को अवरोधक तोड़ने और भीड़ को उकसाने के लिए राहुल गांधी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का निर्देश दिया और कांग्रेस समर्थकों के इस कृत्य को नक्सली कार्रवाई बताया. हिमंत बिस्वा सरमा ने कहा कि साक्ष्यों में दिखाई दे रहा है कि कैसे राहुल गांधी और कांग्रेस नेता जितेंद्र सिंह भीड़ को असम पुलिसकर्मियों की हत्या के लिए उकसा रहे हैं. अपनी असम यात्रा के दौरान राहुल गांधी पूरे समय हिमंत बिस्वा सरमा को निशाने पर लेते रहे और उन्हें भ्रष्टाचारी मुख्यमंत्री तक कहा। तो सरमा ने उन पर पलटवार करते हुए यह कहा कि देश का सबसे भ्रष्ट परिवार तो गांधी परिवार है. सरमा ने राहुल गांधी को डरपोक भी कहना शुरू कर दिया है. राहुल गांधी के खिलाफ असम सरकार की इस कार्रवाई के बाद पूर्वोत्तर में सियासी पारा चढ़ गया है. गौर करने वाली बात यह है कि राहुल गांधी की भारत न्याय जोड़ो यात्रा को रोकने वाले और राहुल गांधी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने का निर्देश देने वाले हिमंत बिस्वा सरमा कभी कांग्रेस का ही हिस्सा थे. लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि सरमा गांधी राहुल के ही कट्टर दुश्मन नजर आ रहे हैं. चलिए थोड़ा हम पीछे लेकर चलते हैं. सरमा ने 2001 में कांग्रेस पार्टी से अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत की थी. वे उसी साल जालुकबारी विधानसभा सीट से कांग्रेस विधायक चुने गए. विधायक बनने के बाद अपने क्षेत्र में लगातार उनका प्रभाव बढ़ता गया और वे 4 बार लगातार विधायक चुने गए. लेकिन 2014 में तत्कालीन मुख्यमंत्री तरुण गोगोई से विवाद के बाद उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी. दरअसल 2011 में असम विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस ने हिमंत को प्रभारी बनाया था. पार्टी को जीत दिलाने में उन्होंने जोर लगाया. कांग्रेस को 129 सीटों में से 78 पर जीत दर्ज हुई. हिमंत को उम्मीद थी कि पार्टी इस बार मुख्यमंत्री की कुर्सी उन्हें ही सौंपेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ. उन्होंने इसी मसले पर कई बार सोनिया और राहुल से अपने मन की पीड़ा भी जाहिर की, लेकिन पार्टी नेतृत्व पर इसका कोई असर नहीं हुआ. 2014 तक उनकी नाराजगी बढ़ने लगी थी. हिमंत कई बार मीडिया को यह बता चुके हैं कि राहुल गांधी सीरियस नेता नहीं हैं और उनमें राजनीति की समझ भी नहीं है.
वे इस घटना का जिक्र कई बार कर चुके हैं कि वे असम के कुछ नेताओं के साथ एक बार राहुल गांधी से मिलने गए तो राहुल गांधी अपने डॉगी के साथ खेल रहे थे. नेताओं को जो बिस्किट ऑफर किया गया था उसी प्लेट में से उनका कुत्ता भी बिस्किट खा रहा था. राहुल गांधी ने नेताओं को वही प्लेट ऑफर कर दी, जिसके बाद ही हिमंत ने कांग्रेस छोड़ने का इरादा कर लिया और आखिरकार 21 जुलाई 2015 को उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी. इस तरह हिमंत बिस्वा सरमा कांग्रेस छोड़ने के लिए मजबूर हुए, लेकिन उसके बाद से राहुल गांधी उनके निशाने पर आ गए हैं. वे राहुल गांधी पर जुबानी हमला करने का एक भी मौका नहीं छोड़ते हैं और उन पर अक्सर बेहद तीखे और आक्रामक बयान देते हैं. आज सरमा नॉर्थ ईस्ट में बीजेपी का प्रमुख चेहरा बन गए हैं और नॉर्थ ईस्ट के कई राज्यों को बीजेपी की झोली में डालने का श्रेय भी उन्हें ही जाता है. ब्रांड सरमा ने पार्टी में अपनी एक अलग पहचान बना ली है और बीजेपी में उनका कद लगातार बढ़ता जा रहा है. Times now Navbharat digital की रिपोर्ट.